हेलो स्टूडेंट्स, तो प्रेजेंटली मैं JEE MAINS PYQ discuss करूंगा और ये चैप्टर होगा Rotational Motion. और अभी हम लोग डिस्कस करेंगे ट-, ये टारगेट 2025 के लिए, ठीक है। ऑलरेडी Rotational Motion में मैं एक लेक्चर लिया था आपका PYQs का, अभी भी और कुछ अभी ये चलेगा सीरीज आपको, अ, जैसे कि, अ, 2022 में ये आपका PYQs है और ये Rotational Motion, राइट। तो देखो इसमें क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये दिया हुआ है जैसे कि एक ये ना स्टेयर है, ठीक है ना, ये स्टेयर का जो स्ट्रक्चर ऐसा, आ, आपको दिया हुआ है, देखो ऐसा। और मान के चलो आप इस तरीके से ये एक आपका ये सिलेंडर है, ठीक है ना, ये सिलेंडर दिया हुआ है और इसका मास एम है और ये मान के चलो इसका ये सेंटर है और ये रेडियस are है, ठीक है ना, और ये हाइट ए दिया हुआ है, A is less than R. जो ये स्टेयर की जो हाइट दी हुई है ना वो आपका ए है और ए का वैल्यू लेस देन are है, ठीक है। और ये आप देखो इसमें एक, जैसे कि ये देखना यहाँ ये आपका एक फोर्स लगाया जा रहा है एफ, थोड़ा इसके बारे में बताता हूँ मैं। ये जो आप फोर्स देख रहे हो ना, ये perpendicular to the plane through the axis of cylinder, ये देखना वो सेंटर ऑफ द सिलेंडर है और this is the axis of cylinder and edge of the step, ठीक है ना। तो ये ध्यान देना, ये आपका एफ जो है, ये आपका एफ जो है फोर्स है, ये क्या है, परपेंडिकुलर टू द प्लेन। ये जो दिख रहा है ये perpendicular to the plane, right, through the axis of the cylinder, through the axis, through the axis of cylinder, cylinder and, uh, cylinder on the edge of the step, on the edge, edge of step, right, edge of step. तो अब देखो इसमें और रेडियस आर दिया हुआ है, आपको एफ का मिनिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है ना, इसको कि ये लिफ्ट अप कर पाए एफ का मिनिमम वैल्यू। तो आप देखो इसमें ऐसा करो, ये देखो ये आपका क्या हो जाएगा, एम जी हो जाएगा, ये एफ हो जाएगा। अगर मैं इसके रेस्पेक्ट में टॉर्क डिस्कस करूं तो एक तो ये टॉर्क हो गया, तो ये टॉर्क कितना हो जाएगा, ये आर एफ हो जाएगा। और ये देखिए ये तो आपका ए हो गया, ये जो डिस्टेंस दिख रहा है बच्चों, how much this, this is the R minus A, और ये जो डिस्टेंस हुआ ये वाला, ये होगा आपका R square, uh, minus R minus A का होल स्क्वायर, राइट, ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो होता है इसमें, आ, क्या बोलता है, ये आर है, ये एफ है, तो टॉर्क ऑफ द दिस, अब हमें क्या है कि इसको लिफ्ट अप करना है, तो इसमें इसके रिस्पेक्ट में मैं टॉर्क ले रहा हूँ, तो ये तो आर एफ हो जाएगा और ये वाला जो टॉर्क हो जाएगा, ये मान लीजिए कि इसको मैं एक्स बोलता हूँ, तो एक्स एम जी, राइट। तो R F is equal to ये आपका एक्स एम जी हुआ, तो R F is equal to बोलो आपका एक्स की वैल्यू जो है और ये अंडर रूट, अ, कितना, अ, R square minus R minus A का whole square into M G. तो एफ इज इक्वल टू आपका M G and under root R square minus R minus A का whole square divide by R, तो इसमें अंदर आर स्क्वायर हो जाएगा, तो this is the M G one minus R minus A R का whole square, this is the required force. Okay, तो ये आपका रिक्वायर्ड फोर्स हो गया, ठीक है। M G times under bracket one minus R minus A by R का होल स्क्वायर, ठीक है। और भी इसमें मैं क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ, तो ये एक अब अच्छा क्वेश्चन था, टू थाउजेंड, अ, ये आपका सॉरी टू थाउजेंड ट्वेंटी का क्वेश्चन था, राइट। और इसमें आपको एक और क्वेश्चन आप लोग देखो इसमें, अ, जैसे कि ये जो क्वेश्चन है ये इसमें सेंटर ऑफ मास निकालना है, एक रॉड दिया हुआ है। देखो ये क्वेश्चन देखो आप, इसमें क्या है ना, जैसे कि ये रॉड है और रॉड का लेंथ एल दिया हुआ है और इसकी जो लीनियर मास डेंसिटी ये आपका two thousand twenty, two zero two zero इस समय क्वेश्चन आया हुआ है। और linear density, linear, linear mass, uh, density of the rod, density of the rod, uh, rho, rho x is equal to A plus B, uh, x by L का whole square. A and, uh, B जो दिया हुआ है ये कांस्टेंट दिया हुआ है, ए और बी क्या है, कांस्टेंट दिया हुआ है, ठीक है। इसका और ये जो देख रहा है आप, ये जो एक्स की जो ये एक्स इसमें है ना, तो जीरो से बड़ा ये मतलब लिमिट हो गया इसका। हमें एक्सियम निकालना है इसमें, आ, सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट निकालना है। तो सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए तो एक्सियम क्या होगा, axiom is equal to X D M and D M, ये होगा, ये फॉर्मूला है। तो इसको हम लोग अप्लाई करेंगे इसमें। और लीनियर मास डेंसिटी कितना होता है, डी एम कितना होगा, D M lambda D X हो जाएगा। और ये लैम्डा डी एक्स या यहाँ पर लीनियर मास डेंसिटी को डिनोट किया गया है और रो एक्स है तो रो एक्स डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो चलो इसमें आप वैल्यू इसका कर दो, axiom, axiom is equal to, चलो लगा दो value, linear mass density A plus B X by L का होल स्क्वायर, और ये क्या बोलते हैं D M, D M is equal to, ये डी एम के बारे में लिख रहा हूँ, दिस इंटू और एक्स कोऑर्डिनेट एक्स हो गया और एक्स डी एक्स, और ये A zero to L, A plus B, X by L का होल स्क्वायर और ये D x and zero to L, right. तो ये हमारा इसमें, आ, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा। मतलब ये मान लो ये आपका डी एम हुआ, ठीक है ना, ये रो डी एक्स हुआ, तो इसकी कोऑर्डिनेट कितनी हो गई, एक्स हो गई, ठीक है। तो चलो अब इसमें तुम वैल्यू इसको सॉल्व कर दो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ए एक्स डी एक्स, तो A x square by two and zero to L B by L, ये कितना है एक्स बाई एल, तो B L square and x square d x, तो x three by three and zero to L and, uh, A x A x, zero to L plus B, L square x three by three zero to L, right. तो ये A L square by two plus B L square and, uh, into L three by three and, uh, A zero to A L plus B L square and L three by three, right. अब इसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, सिंप्लीफाई कर देंगे, ठीक है। तो ये है आपका इसमें मेन जो फॉर्मूला है X D M and D M, right, और एक्स सी एम, और ये एलिमेंट्री, एलिमेंट्री पार्टिकल हो गया डियर स्टूडेंट्स। और भी हम लोग देखते हैं क्वेश्चंस इसमें, जैसे आपको, आ, एक क्वेश्चन दिया, अच्छा क्वेश्चन है ये, आप देखिए इसमें आपका ये टू थाउजेंड, अ, नाइनटीन का क्वेश्चन है, 2019 का क्वेश्चन है। इसमें ऐसा ये एक ना ये एल शेप का ये कुछ इस तरीके से, ये देखिए ये लेंथ एल दिया हुआ है, ये भी एल दिया हुआ है, ये ए है और ये बी और सी, और length of A B is equal to length of the B C, ठीक है। और मास भी क्या है, सेम है, ठीक है बच्चों। तो इसमें मास दोनों का सेम दिया है, दोनों रॉड का, ये दोनों रॉड है उसका मास सेम है, ऐसा कुछ दिया नहीं है मास एम, लेकिन मैंने ऐसे बोल दिया है, ठीक है ना। और ये जो एंगल जो दिया हुआ है ना, ये थीटा पर इक्विलिब्रियम में है, थीटा ये एंगल ऑफ इक्विलिब्रियम है। तो अभी हम लोग को थीटा का वैल्यू निकालना है, ठीक है ना, एल के टर्म में निकालना है, कितना एंगल पर जा कर के वो इक्विलिब्रियम में आएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पर होगा सी वन, इधर कुछ मान लो ये जो रॉड है इसका रॉड सी टू, तो पक्का है कि ये जब ये दोनों का नेट जो सेंटर ऑफ मास होगा ये और हिंज से जो लाइन पास करेगा, मतलब सेंटर ऑफ मास जो होगा यहाँ पर जो हिंज किया है उसके जस्ट नीचे होगा, तभी जा कर के ऐसा हो सकता है। Because you know ये पूरे सिस्टम पर आपका एक एम जी फोर्स काम कर रहा है, तो सेंटर ऑफ मास पर एक्ट करता है और हिंज फोर्स। अब जब दोनों लाइन ऑफ एक ही लाइन ऑफ एक्शन में होंगे तो आपका क्या होगा, नेट टॉर्क जीरो होगा, राइट। तो अब ये देखिए इसमें अगर मैं देखूं तो ये तो अब ये जो मान लीजिए इसको मैं ओरिजिन ले लेता हूँ ऐसा, इसको अगर मैं एक्स एक्सिस मान लेता हूँ, इसको वाई एक्सिस, तो अब इसमें हम लोग को ये देखना होगा कि अब इसके हिसाब से अगर ये देखा जाए तो ये तो एल बाई टू है ना, एल बाई टू है, और ये भी हमारा इधर इसका एल बाई टू, तो अब ये तो अब ये दोनों का मास सेम है, तो दोनों का मास जब सेम है ये ऐसा, तो अब ये, ये तो कितना हो जाएगा, एल बाई टू है ये और एल बाई टू है, तो ये तो हमारा एल बाई फोर हो जाएगा, ठीक है, एल बाई फोर हो जाएगा, और ये भी हमारा आ, ये डिस्टेंस भी एल बाई फोर हो जाएगा, राइट। तो चलिए ये एल बाई फोर हो गया, और ये हमारा कितना हो जाएगा, three L minus L by four, तो three L by four, right. तो उसके हिसाब से tan theta is equal to L by four, three L by four, तो ये फोर फोर गया तो आपका ये वन बाई थ्री, ठीक है। तो tan theta का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा वन बाई थ्री, राइट। तो ये हो गया हमारा इसमें अच्छा क्वेश्चन है, ये देखिएगा ट्रिकी क्वेश्चन है। तो ये हो गया हम लोग का क्वेश्चन। और भी देखते हैं इसमें जैसे कि क्वेश्चंस हम लोग आ, कि जिसमें आपको कॉन्सेप्ट्स मिल सकेगा। जैसे ये 2009 का ही आपको नाइनटीन का, 2019, उसमें भी आ, ये 2000 आपको 19 का क्वेश्चन। इसका जो जैसे ये ना एक आप देखिए इसमें ये जेड एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, और ये एक प्लेट दिया हुआ है ऐसा। अब इस पे ना ये, ये सिक्स मीटर का है प्लेट है ये, और ये जो दिया हुआ है ये फोर मीटर है, और इस पर एक फोर्स लग रहा है ये एफ वन, और इधर एक फोर्स लग रहा है एफ टू। ये दोनों का मैग्नीट्यूड जो है ना, एफ वन और एफ टू का मैग्नीट्यूड एफ है, ठीक है। और ये जो एंगल दिया हुआ है ये थर्टी डिग्री दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसमें टोटल टॉर्क निकालना है, ठीक है। ये जो पॉइंट है ये इसका जो दिया हुआ है कोऑर्डिनेट जो दिया हुआ है एफ वन और एफ टू का दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, वो मैग्नीट्यूड एफ है, ठीक है। और ये आपको दिया हुआ है two I cap three J cap, ये ध्यान दीजिएगा, मतलब ये इसका R one vector R one, ये वाला वो दिया है two I cap three J cap, right. और ये तो चलिए, और इसमें के कैप में हो जाएगा डायरेक्शन, तो एफ वन जो होगा वो एफ के कैप हो गया, राइट। चलो इसमें टोटल टॉर्क निकालना है, क्या निकालना है, टोटल टॉर्क निकालना है, टोटल, अ, टॉर्क। तो देखते हैं, मतलब, अ, tau is equal to tau one और टाउ टू निकालना होगा। तो, अ, टाउ वन जो होगा, अ, वो तो हो गया आर वन क्रॉस एफ हो गया, राइट। तो आर वन अपना क्या है, two I cap three J cap and, uh, cross F K cap, right. तो, अ, आई क्रॉस के क्या होता है, minus J, and J cross K I cap, I cross K, अ, तो ये हो जाएगा minus, um, two F, uh, I cross K J cap and, uh, plus three F J cross I cap, right. तो ये थ्री एफ, अ, माइनस मतलब three J cap three I cap minus three I cap minus two J cap and F times हो जाएगा, राइट। उसके बाद इसका, अ, निकालना होगा, अ, क्या बोलते हैं, अ, ये वाले का, तो ये वाला कितना हो जाएगा एफ टू एफ, मैग्नीट्यूड तो एफ है ना, तो कुछ इसका जो कंपोनेंट्स जो होंगे इधर जाएगा, कुछ इधर जाएगा, तो ये तो माइनस आई कैप में और ये माइनस जे कैप में, ठीक है। तो टॉर्क टू जो होगा अब ये निकालना पड़ेगा हम लोग को, ठीक है ना बच्चों। तो ये torque two, torque two is equal to जो होगा उसमें कितना हो जाएगा, तो ये मैग्नीट्यूड तो हमारा कितना हो जा रहा है, आ, मैग्नीट्यूड तो एफ है, और ये कितना हो जाएगा, ये जो हो गया आपका सिक्स ना, तो सिक्स जे का R two is equal to क्या हो जाएगा, सिक्स जे कैप। तो अपना six J cap and cross, जो वैल्यू होगा, मैग्नीट्यूड होगा, तो माइनस, उसमें sine thirty degree, sine, thirty degree, I cap, ठीक है, minus sine thirty degree I cap and minus cos thirty degree, cos thirty degree, J cap, ठीक है, कॉस थर्टी डिग्री जे कैप। तो अब इसका जो होगा, आ, ये वाला कंपोनेंट, तो ठीक है, अब इसमें जे क्रॉस जे तो ये तो जीरो हो जाएगा और ये आई कैप तो minus three J cross I K cap, तो टॉर्क नेट जो होगा three I cap minus two J cap and minus three K cap, ये एफ मैग्नीट्यूड जो होगा, इसका जो मैग्नीट्यूड एफ है तो इतना इंटू एफ, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो गया three I cap minus two J cap and एक minute, J J cross I sorry minus K cap, तो ये प्लस के कैप हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, three I cap minus two J cap and plus three K cap into F newton metre, ठीक है। तो ये हो गया। और भी हम लोग इसमें देखते हैं क्वेश्चंस, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऐसे हम लोग धीरे धीरे ये सब क्वेश्चंस डिस्कशन होगा, ठीक है। अब इसमें और भी हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, तो देखिए अभी करते हैं क्वेश्चंस। तो अभी ऐसा है कि जैसे कि आपको एक मैंने क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ, ये 2019 का है। इसमें ना ये ऐसा एक रॉड का स्ट्रक्चर ऐसा कुछ ऐसा दिया हुआ, ठीक है। ये देखिए आपका रॉड है, दिख रहा है, इसका जो मास है टू एम है, टू एम है, इसका जो मास है एम है और इसका एम है। अब ये लेंथ एल दिया हुआ है, ठीक है, ये भी एल है। एक मिनट थोड़ा देखना पड़ेगा इसका। एक्चुअली ये जीरो कॉमा जीरो, ये टू एल कॉमा जीरो और ये जो दिया हुआ है आ, उसका जो थ्री एल, ये थ्री एल दिया हुआ है, राइट। तो अब हमें सेंटर ऑफ मास निकालना है, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका तो ये एल हो गया और ये एल बाई टू, तो इसका L by two comma L, ठीक है। इसका अच्छा ये टू एल है ना, तो ये एल हो जाएगा, सॉरी ये टू एल है और ये एल है, और ये इसका तो two L and L by two, right, और ये हमारा five L by two comma zero. तो एक्सियम जो होगा टू एम इंटू इसका एल प्लस ये वाले का M into two L plus M into five L by two by four M. तो टू और इधर टू है, इधर टू है, four two eight five thirteen, तो थर्टीन एल बाई एट हो जाएगा इसका, thirteen L by eight, right. तो ये हो गया। उसके बाद Y C M, Y C M हो गया टू एम L plus M L by two plus M into zero by four M, तो फाइव एम एल माने five L by four, five L by four two जा एट, फाइव एल बाई एट, तो इसका हो गया thirteen L by eight and five L by eight, right. तो ये हो गया, तो ठीक है, अब ये सब तो हो गया। फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में और भी क्वेश्चंस करेंगे। Okay, thank you.